हेलो एवरीवन तो कैसे आप सभी? आई होप आप सभी स्टूडेंट्स ठीक होंगे। तो मैं विवेकानंद शर्मा आपका फिर से स्वागत करता हूँ आपके ही अपने चैनल College Updates में। तो जैसा कि आप सभी स्टूडेंट्स काफ़ी परेशान होंगे कि आपके जो B.A प्रोग्राम और एक्स स्टूडेंट के जो रिजल्ट है वो कब आएंगे, कब आएंगे, कब आएंगे। देखो फाइनली अपडेट जो है वो फिक्स हो चुकी है पंद्रह जनवरी। जी हाँ, पंद्रह जनवरी की डेट आप फिक्स मानिए। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ उसका भी मैं रीज़न आपको बताऊंगा कि पंद्रह जनवरी क्यों फिक्स हो गई है। पहली बात मैं बता दूं कि एन सी वेब की जो रिजल्ट है सेकंड ईयर को डिक्लेयर कर दिया गया। अब एन सी वेब का कोई रिजल्ट पेंडिंग नहीं है और फाइनल ईयर के भी सारे रिजल्ट जो रेगुलर के वो भी डिक्लेयर कर दिए गए। अब बात आती है कि पहले एक्स स्टूडेंट की मैं बात कर लेता हूँ। अगर कोई एक्स स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहा है तो उनके जो बी कॉम के जो पेंडिंग रिजल्ट है यानी एक्स स्टूडेंट के, उनके भी रिजल्ट कल डिक्लेयर कर दिए गए। जी हाँ, अभी सिर्फ बी कॉम के आए हैं, बाकी अभी और कोर्सेज़ के जैसे जैसे आएंगे मैं आपको बता दूँ। अगर बाकी और कोई स्टूडेंट B.A या B.A ऑनर्स का तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा अगर आप एक्स स्टूडेंट है, अगर आपका रिजल्ट शो हो रहा है तो। अब बात करते हैं उन स्टूडेंट की जो B.A प्रोग्राम में जिन्होंने अगस्त और सितंबर में फर्स्ट फेज़ और सेकंड फेज़ के एग्ज़ाम दिए थे, वो भी ओपन बुक एग्जामिनेशन से दिए थे और अपने घर में और सेंटर पे जाके यानी फिजिकल मोड पे और रिमोट मोड पे दिए थे। अब उनके रिजल्ट कब तक आएंगे? देखिए जै-, जैसा कि मैंने पहले भी कई सारी आपको अपडेट दी है कि आपके जो रिजल्ट है पहले दिसंबर को आने थे, अब उसे डेट बढ़ा के पहले पाँच जनवरी किया गया, उसे फिर दस जनवरी किया गया और फाइनली पंद्रह जनवरी की डेट इन्होंने फिक्स कर दी है। जी हाँ, पंद्रह जनवरी तक आपके किसी भी time result open book examination के B.A प्रोग्राम के, दोबारा मैं बोल रहा हूँ, ओपन बुक एग्जामिनेशन के B.A प्रोग्राम के आपके जो रिजल्ट है वो किसी भी टाइम पंद्रह जनवरी तक डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए मैं चार आपके सामने पॉइंट रख रहा हूँ, इन चार पॉइंटों से कंफर्म हो चुका है कि आपके रिजल्ट पंद्रह जनवरी तक डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। पहला पॉइंट ये कि जो आपका जो रे-, रिजल्ट आने का जो डेट है वो बहुत ज़्यादा डिले हो चुका है, मतलब रिजल्ट आने का सही समय नहीं है, तो अब ये किसी भी टाइम रिजल्ट आपका डिक्लेयर कर देंगे। दूसरी वजह कि जो प्रेमराज सर है, जो सेक्शन ऑफिसर है एस ओ एल के अंदर, उन्होंने भी ये बात कंफर्म कर दी है। कई सारे स्टूडेंट्स के मैंने स्क्रीनशॉट मेरे पास आए और वो एक ही बात पे टिके हुए हैं कि पंद्रह जनवरी तक आप सभी के रिजल्ट B.A प्रोग्राम के डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। तो इसके जो सेक्शन ऑफिसर, जब वहाँ का सेक्शन ऑफिसर, आप सोच ही सकते हो सेक्शन ऑफिसर कितनी बड़ी पोस्ट होती है, जो मेन ऑफिसर वो ये कह रहा है कि B.A प्रोग्राम के रिजल्ट पंद्रह जनवरी तक किसी भी टाइम डिक्लेयर कर, कर दिए जा सकते हैं, यानी क-, किसी भी टाइम आ सकते हैं। तो ये दूसरा पॉइंट बिल्कुल फिक्स होता है कि आ सकते हैं। अब तीसरा पॉइंट क्या है कि आप सभी को पता होगा कि जो इग्नू के जो एडमिशन थे, जो इकतीस दिसंबर तक जो होने थे उसको डेट एक्सटेंड एक्सटेंड करके आठ जनवरी तक कर, कर दिया गया था। अब आठ जनवरी तक रिजल्ट इनके आने थे सारे, पर नहीं आए। अब मैं एक आपको खुशखबरी देना चाहता हूँ, इग्नू की जो एडमिशन की जो डेट है पीजी की, वो पंद्रह जनवरी तक बढ़ा दी गई है। जी हाँ, आपने सही सुना, इग्नू की जो पीजी एडमिशन यानी पोस्ट ग्रेजुएट की जो एडमिशन थे ऑल कोर्सेज के, वो उन्हें पंद्रह जनवरी तक बढ़ा दिया गया है। अब इससे बड़ी बात क्या होगी, आप यहीं आप समझ लीजिए कि रिजल्ट के लिए भी उन्होंने पंद्रह जनवरी बोला है एसओएल ने, और इग्नू ने भी अपने एडमिशन जो पोस्ट ग्रेजुएट के थे वो पंद्रह जनवरी तक बढ़ा दिए। तो इससे बिल्कुल कंफर्म हो जाता है कि इग्नू तब तक अपने एडमिशन बढ़ाएगा जब तक एसओएल के सारे रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हो जाते। ये मैं मुझे पहले से ही पता था, ऐसा ऐसा इसी साल हुआ है कि इग्नू ने इकतीस दिसंबर के अलावा भी अपनी डेट इतनी आगे बढ़ाई है, नहीं वरना ये इग्नू ने कभी अपनी डेट आगे नहीं बढ़ाई है, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि एसओएल भी एक ओपन बुक यूनिवर्सिटी है जो डिस्टेंस पे आपके कोर्सेज कराती है, और इग्नू भी आपकी ओपन बुक वो ओपन यूनिवर्सिटी है जो आपके ओपन से आपके पेपर लेती है। तो जहाँ तक है, जितना मैंने कंफर्म किया कि एसओएल के रिजल्ट कहीं ना कहीं इग्नू के एडमिशन से रिलेट करते हैं, और ये पक्का हो चुका है कि जब तक इग्नू अपने एडमिशन आगे बढ़ाता रहेगा जब तक एसओएल के रिजल्ट नहीं आते। अब देखिए दो डेट बिल्कुल फिक्स हो चुकी है, लॉक हो चुकी है कि इग्नू ने अपने एडमिशन पंद्रह जनवरी तक कर दिए गए हैं। जी हाँ, जब तक आपका प्रोविजनल सर्टिफिकेट तक नहीं आया था तब तक इग्नू अपने एडमिशन क्लोज नहीं करेगा। ये बात बिल्कुल जायज़ हो चुकी है कि इग्नू अब एडमिशन लेगा आपके, चाहे B.A प्रोग्राम के स्टूडेंट हो, तो आप समझ ही सकते हो कि इग्नू अपने पीजी के एडमिशन पंद्रह जनवरी तक उन्होंने बढ़ा दिए। अब बात रही क्या एसओएल के जो रिजल्ट है B.A प्रोग्राम के वो पंद्रह जनवरी तक, तो देखिए अब तक तो बिल्कुल 99.9% यही कंफर्म है कि पंद्रह जनवरी तक आपके किसी भी टाइम रिजल्ट आपके डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। जैसे रिजल्ट आपके आएंगे मैं तो आपको अपडेट देता ही हूँ, बाकी अब रोज़ाना अपनी एसओएल की साइट खोल के वहाँ चेक करते रहिए डेली बेसिस पे, जब भी आपको टाइम मिले, जैसे ही रिजल्ट आए तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, वरना तो मुझे अपडेट मिल ही जाएगा, मैं आपको ज़रूर बता दूंगा। तो इसी टॉपिक को लेके मैंने वीडियो बनाई है क्योंकि कई सारे स्टूडेंट मेरे पे बार बार मैसेज कर रहे हैं कि सर ओपन बुक का बताओ, सर ओपन बुक का बताओ, सर ओपन बुक का बताओ, B.A प्रोग्राम के स्टूडेंट, स्टूडेंट का बताओ। तो फाइनली मैंने बता दिया। I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हुआ तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि मैं आपको अपडेट दे सकूँ। Thank you.